हलो गाईज मैं हूँ सीमा और आपका स्वागत है आपकी अपने चैनल जिसका नाम है रोस्टिप सेच हूं दोस्तों यह बात तो आप सब जानते हैं जो कोरियंस होते हैं जैपनीज होते हैं उनकी स्कीन होती है वह बहुती जादा सुन्दर एट्रेक्टिव स्मूथ होती हैं उनके फेस पर किसी भी तरह की कोई भी दाग, धबबा, निशान, पिग्मेंटेशन, कुछ भी नहीं होता ना कोई पिम्पल्स होता हैं यह सब तो आप जानते ही हैं लेकिन इसके साथ साथ आपने कभी यह जाने की कोशिश करी किसका सीक्रेट क्या है तो आज ऐसा ही एक सी दोस्तों आज की वीडियो के अंदर जो हमारी रेमेडी है उसको बनाने के लिए हमें यह चीज़े चहिए लेना एक खाली बाउल यह हमारा चावल का मांड है अलोवेरा जेल और एक विटामिन E कैपसुल तो दोस्तों इस रेमेडी को बनाने के लिए हमारा जो चावल का मांड था अब सबको पता ही होगा किस तरीके से बनाते हैं चावल को उबालकर उसका जो पानी रह जाता है उ चावल के चम्माच और इसके बाद जो हमारी तीसरी और आखरी चीज है वो है हमारा विटामिन E कैपसुल तो हमें एक लेना है सहले हम इसको इस तरीके से कट कर लेंगे और इसको पूरा इसमें डाल लेंगे तो यह हमारी सारी चीजे इसमें आ गई है और हमें इसको इस तरीके से मिक्स कर लेना है बस लिए हमारा अच्छे से मिक्स हो गया है अब मैं आपको बताऊंगी किस तरीके से आपको इसे अपने फेस पर जूस करना है आपको back brush लेनी है, back brush को इसमें डालना है, जो remedy है हमारी इसको आपको इस तरीके से नीचे से उपर की तरब जैसे हम लुग face pack लगाते हैं, इस तरीके से लगाना है इस तरीके से लगाना है यह पैक जो है यह आपके स्कीन के किसी भी चाइब के कोई भी दाग दब्बे हैं पिग्मेंटेशन है कने हैं फिम्पल्स है उनको खतम करेगा टैनिंग है उसको भी खतम करेगा और आपकी जो स्कीन है वो बहुत ही जादा अट्रेक्टिव और स्मूथ बन जाएगी दो बार के यूज से ही ऐसा आपको सिर्फ हफते में दो बार करना है 15 मिन तक अब मैं इसको ड्राइ करूंगी वो नूर्मल पानी से अपने फेस को वोश करूंगी दोस्तों जैसा कि आपने देखा आज की वीडियो के अंदर जो हमारी रेमेडी है खुबसूरा स्कीन के लिए उसको बनाना और अपलाई करना दोनों ही कितना इजी है आपको भी इसको ऐसे ही बनाना है ऐसे ही अपलाई करना है जैसे मैंने आपको करके दिखाया है हफते में आप इसका सिर्फ 15 मिनिट के लिए दो बार यूज करेंगे और आप एक से दो बार के यूज से खुद फरक देखेंगे अगर आप भी ऐसी स्कीन चाहते हैं उनके जैसी ग्लो चाहते हैं चैरा खिला खिला चाहते हैं अपनी परसनेलिटी को अट्रेक्टिव बना करें के लिए